नमस्ते, आप सभी का स्वागत है Sunny Ka Zayka में। तो चलिए आज हम बनाएँगे InstantChaat, वो भी सिर्फ पाँच मिनट में, जिसके इंग्रेडिएंट्स हमारे किचन में बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और जो कि चटपटा होने के साथ-साथ बहुत ही healthy भी है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो आप उसे लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
देखिए, हमने दो खीरा लिया है, जो डार्क कलर वाला खीरा है, जिसको इंग्लिश Cucumber भी बोलते हैं, ये हमने लिया है। आप चाहे तो लाइट कलर वाला भी आप ले सकते हैं, जो हमारे यहाँ आसानी से मिलता है। उसके दोनों सिरों का हमने काट लिया है। अब इसको हम छिलेंगे। तो इसको हम छिलेंगे तो थोड़ा-थोड़ा छिलका छोड़ के हम इस तरह से छिलेंगे ताकि हमारे जो चाट के डिज़ाइन है वो एक अच्छे से उभर के आए। तो इस तरह से देखिए हम इसको छील लेंगे ताकि और भी देखने में सुंदर लगे। तो इस तरह से हम इसको छील लेंगे, पूरा नहीं छिलेंगे, थोड़ा-थोड़ा छिलका रख देंगे। अब इसको हम छोटे पीसेस में काटेंगे। तो लगभग एक खीरे का छोटा खीरा तो आप तीन पीस कर सकते हैं, बड़ा खीरा तो चार पीस कर सकते हैं। अगर आपको और भी छोटा चाहिए तो आप और भी पीसेस कर सकते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने एक खीरे का चार पीसेस किया है, वो हमने काट लिया है। तो अब देखिए इसकी जो बीज है वो हम चक्कू से निकाल लेंगे। इस तरह से आसानी से, बहुत ही आसानी से निकल जाएँगे। आप अगर चम्मच से कंफर्टेबल है तो आप चम्मच से भी निकाल सकते हैं। ये देखिए मेरे पास में एक छोटा स्कूपर है, इसके मदद से भी आप निकाल सकते हैं। ये भी बहुत आसानी से निकल जाता है। इस तरह से देखिए हम बीज निकाल लेंगे। इसके सारे बीज हम नहीं निकालेंगे, नीचे का थोड़ा बेस छोड़ देंगे, नहीं तो हमारी फिलिंग है जो दूसरे एंड से निकल जाएगी। तो इस तरह से घुमाते हुए हम धीरे-धीरे करके इसके हम बीज निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह से बहुत आसानी से ही निकल जाता है। तो ये देखिए इस तरह से हमने बहुत आसानी से बीज निकाल लिया है। तो इसी तरह से हमने सभी पीसेस के बीज हमने देखिए निकाल लिया है। ये देखने में बिल्कुल ऐसे लगेगा, नीचे से बेस भी रहेगा। और ये बीज है, इसको फेंकने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। इसको हम इसका जूस बना सकते हैं या सैलड में यूज़ कर सकते हैं इस बीजों को। तो अब एक बड़े बोल में हमने एक प्याज काटा है, उसको बारीक काट लिया था, मीडियम साइज़ का हमने लिया था, वो हम डाल देंगे। दो टेबलस्पून हमने स्वीट कॉर्न को बॉईल कर लिया था, वो डाल देंगे इसमें हम। अब इसमें हम डालेंगे शिमला मिर्च, एक छोटी साइज़ की हमने ली थी, उसको बारीक काट लिया था, वो डाल देंगे हम। एक हमने टमाटर लिया है, उसको बारीक काट लिया था, वो भी डाल देंगे हम। अब हमने ये बादाम लिए हैं, मूंगफली लिए हैं, इसको हमने घर पे ही रोस्ट कर लिया था, वो डाल देंगे हम। और दो हरी मिर्च लिए हमने तिखी वाली, बारीक काट के, वो भी हमने ले लिया है। ये धनिया पत्ता है, इसको हमने धो के चॉप कर लिया था, ये भी हम इसमें डाल देंगे। अब ये एक चम्मच हम डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हम डालेंगे रोस्टेड जीरा पाउडर, थोड़ा सा वाइट नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अब इसमें हम नारियल का पिंक सॉल्ट डालेंगे, जिससे इसका जायका और भी बढ़ जाएगा। ये बहुत ही अच्छा पिंक सॉल्ट है, तो आप भी इसे ज़रूर यूज़ करें। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे।
और ये एक चम्मच हम डालेंगे गरम मसाला और डेढ़ चम्मच हम डालेंगे फ्रेश लेमन जूस, नींबू का रस, एक चम्मच हम डालेंगे चाट मसाला। और इन मसालों को हम सब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये जो आज चाट बनने वाली है वो गज़ब की बनने वाली है। कभी भी आपके फ्रेंड्स आने वाले हो या कोई भी मेहमान आने वाले हों तो आप इसको झटपट पाँच मिनट में बना सकते हैं। अब ये जो हमने फिलिंग बनाया है उसको हम इसमें फिल कर देंगे धीरे धीरे प्रेस करके अच्छे से। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही tasty बनता है। अगर आप ये एक बार खाओगे तो बाज़ार की चाट खाना ही आप भूल जाएंगे, ये मेरा दावा है। तो फ्रेंड्स, ट्राई करना तो बनता ही है, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। तो इस तरह से इसको हम फिल कर देंगे, थोड़ा सा प्रेस करके फिल कर देंगे ताकि ये अच्छे से इसमें फिल हो जाए। तो ये देखिए, अब इसको हम गार्निश कर देंगे नायलॉन सेव से। इस तरह से लग रही है ना हमारी चाट बड़ी प्यारी। तो ये देखिए, हमने गार्निश कर दिया है। अब इसको हम गार्निश करेंगे धनिया पत्ता से ताकि ये देखने में और भी yummy और tasty बने लगे। तो आप इसे इस तरह से आप बहुत आसानी से बना सकते हैं। आप बाज़ार से ख़रीद के लाने की भी ज़रूरत नहीं है, आसानी से सब इंग्रेडिएंट्स घर में ही मिल जाएंगे।
तो ये देखिए हमारा InstantChaat बिल्कुल बनकर रेडी है। देखने में ये जितना सुंदर लग रहा है, ये खाने में तो उससे भी ज़्यादा tasty और चटपटा है। तो आप इसे ज़रूर बनाएं, अपने फैमिली और बच्चों के साथ इसे ज़रूर इंजॉय करें।